ना, ये जो लेक्चर मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसको मैं टेलीग्राम वाले चैनल पे भी डाल दूंगा और चाहिए तो मैं अपलोड कर दूंगा हमारे YouTube पे भी, ठीक है। आप वहां से भी देख सकते हो हमारे चैनल पे YouTube पे जाके। और मेरी जो फ्री बैच चालू होने वाली एक और दूसरे सब्जेक्ट की, वो पाँच तारीख को चालू होगी अगले महीने की। तो पाँच तारीख को तुम लोग जो है अपने और फ्रेंड से बताते रहो, बैच शुरू होने वाली एक न्यू, और मैं बता दूंगा, अनाउंसमेंट कर दूंगा सब्जेक्ट वगैरह का सब कुछ आपको पता भी चल जाएगा। अब देखो आगे जाते हैं। यहाँ पे एक मॉड्यूल होता है टर्टल नाम का, एक मॉड्यूल, एक फाइल होती है Python में टर्टल नाम की, आपको उसको डाउनलोड करके आपके फोल्डर में डालनी पड़ेगी। आप एक काम करो, डायरेक्टली कमांड प्रॉम्प्ट में जाओ, दिखाता हूँ, कमांड प्रॉम्प्ट में जा रहा हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे लिख देता हूँ। सबसे पहले आपको जरूरी है कि यहाँ पे जब भी आपको कोई मॉड्यूल डाउनलोड करना है, रुको इसको क्लोज कर देता हूँ, पुराना है ना, इसको क्लोज करता हूँ। सिंपली आप सर्च कर लो डाउनलोड टर्टल मॉड्यूल ना, डाउनलोड टर्टल मॉड्यूल, ऐसा आप सर्च करोगे तो भी चलेगा। अरे कर लो, यहाँ पे आपको एक Website दिखाई देगी पी वाई पी आई, उस पर क्लिक करो। आपको यहाँ देखो लिखा हुआ है P I P install Python turtle, दिख रहा है ना। आपको यहाँ पे कॉपी करना है, बस यहाँ पे क्लिक करना है, आपको और कुछ नहीं करना। कमांड प्रॉम्प्ट फिर से ओपन करो, रुको मैं फिर से ओपन करता हूँ, सी एम डी, और वहां जाके पेस्ट कर दो, एंटर बटन दबाता हूँ, ये यहाँ पे आपका मॉड्यूल डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगा। ये देखो हो गया, इंस्टॉलिंग कंप्लीटेड पैकेज, यहाँ पे मेरा ये डाउनलोड हो चुका है। बस आपको इतना ही करना है, पेस्ट कर देना है। P I P install Python turtle आप लिख भी सकते हो चाहो तो, कोई दिक्कत नहीं है। हो गया, इतना ही प्रोसेस है। आपको जो भी मॉड्यूल डाउनलोड करना है वो मॉड्यूल अगर अवेलेबल नहीं रहा तो। तो ये तीनों रैंडम किस लिए लगने वाला है ये मॉड्यूल, इसके अंदर कौन सी लाइन लिखी हुई है, मॉड्यूल मतलब फाइल, उसके अंदर बहुत सारा कोड लिखा हुआ है रेडीमेड। और रैंडम क्या है, यहाँ पे जो रैंडम यहाँ लिखा हुआ है, रैंडम मतलब देखो आपका जो स्नेक का गेम है ये स्क्रीन है मान लेते हैं, तो कभी कभी फूड इधर दिखता है फिर गायब होता है, कभी इधर आ जाता है, कभी गायब होता है इधर आ जाता है, रैंडमली वो कहीं ना कहीं जाएगा अपने आप। तो उसके लिए एक मॉड्यूल होता है, आपको उसको इंपोर्ट करना पड़ेगा। टाइम, टाइम एक एक करके बढ़ेगा ना, टाइम जैसे स्पीड बढ़ानी है, डीले वगैरह कितने की स्पीड से चलाना है वो सब। तो आपने एक डीले नाम की मेमोरी बनाई है जिसमें 0.1 रखा है। डीले क्यों, जो स्नेक है ना काफी स्लो चलेगा। उसके बाद आप आगे जाने के बाद डीले को 0.1 माइनस 0.001 करोगे, इससे ना क्यों एक फूड खाने के बाद इतना माइनस होना चाहिए, क्यों फिर ये इससे क्या हो जाएगा, माइनस होने से डीले और थोड़ा कम हो जाएगा। अच्छा आप डीले कम करोगे तो जल्दी पहुंचोगे ना, मतलब स्पीड बढ़ती है। स्पीड बढ़ाने के लिए आपको और माइनस डीले में से करना पड़ेगा।
आप एक सेकेंड लेट हो रहे हो, मैं आपको बोलूँगा आप आधा सेकेंड लेट हो जाओ, तो आप क्या करोगे, माइनस ही करोगे ना आधा सेकेंड, तो इससे क्या होगा, आप और जल्दी आओगे। आप दस सेकेंड लेट हो रहे हो, मैं आपको बोलूँगा तीन सेकेंड लेट आओ, तो आप बोलोगे तीन सेकेंड जल्दी आओ, तो आप दस में से तीन गए, सात सेकेंड में आ जाओगे। बस वही चीज है, वो आगे करेंगे हम। उसके बाद यहाँ क्या लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है स्कोर की वैल्यू जीरो कर दो, एक स्कोर नाम की मेमोरी बना लो, उसकी वैल्यू जीरो कर दो, हाईएस्ट स्कोर नाम की जो मेमोरी है उसमें जीरो रख दो, क्योंकि बाद में बढ़ने वाला है, स्कोर भी बढ़ने वाला है इसके लिए। अब बॉडी बनानी है, एक बॉडीज नाम का आपने लिस्ट बनाया हो, मैंने लिस्ट पढ़ाया है पहले भी, ये देखो लिस्ट है। क्रिएटिंग अ स्क्रीन, आपको स्क्रीन बनानी है, स्क्रीन बनानी है मतलब एक स्क्रीन जो आपको दिखाई देने वाली है उसको स्क्रीन बोल रहा हूँ। तो टर्टल नाम के मॉड्यूल के अंदर एक स्क्रीन नाम की क्लास होती है, टर्टल नाम के मॉड्यूल के अंदर, इसीलिए टर्टल डॉट स्क्रीन लिखा है। उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना है। मैंने बोला अगर मैं आपको बोलूं बॉक्स नाम की एक क्लास है उसका ऑब्जेक्ट बनाओ, तो आप क्या लिखोगे पता है, B one is equal to box और दो ब्रैकेट्स, बन गया ऑब्जेक्ट। अगर ये बॉक्स कौन से फोल्डर में, टर्टल नाम के फोल्डर में, तो आप पता है क्या लिखोगे, टर्टल डॉट बॉक्स। तो उसी तरीके से तो मैंने लिखा टर्टल डॉट स्क्रीन, और एस नाम, ये जो आपका बी वन है वो वेरिएबल है, रेफरेंस वेरिएबल। जैसे आपने एक्स में टेन रखा तो ये टेन आपका ऑब्जेक्ट है, आप किसकी मदद से उसको एक्सेस करोगे, एक्स की मदद से ना, तो कोई तो रहना चाहिए जिसकी मदद से आप एक्सेस करोगे, तो वो क्या है, एस। एस और उसी स्क्रीन नाम की जो क्लास है ना उसके पास एक फंक्शन होता है टाइटल नाम का। इसी आपको टाइटल क्या देना है, देखो रन करा के दिखाता हूँ आपको एक बार। ये देखो ऊपर कहाँ गया, ये दिख रहा है क्या टाइटल Snake Game, इसको चेंज कर दूं क्या टाइटल को, टाइटल चेंज करके कर देता हूँ snake game, snake new game लिखता हूँ, रुक जाओ, यहाँ पे लिखता हूँ स्नेक न्यू गेम, अभी रन करता हूँ, क्या आया पढ़ो, स्नेक न्यू गेम। आपको अगर टाइटल देना स्क्रीन का तो आप वो सेट कर सकते हो, स्क्रीन नाम का रेडीमेड फंक्शन है, टाइटल नाम का रेडीमेड फंक्शन है स्क्रीन नाम की क्लास के अंदर, उसको यूज करो। एस डॉट टाइटल, एस की मदद से आप एक्सेस करोगे, ये ऑब्जेक्ट है आपका। S dot B G colour yellow, वो जो बैकग्राउंड कलर है येलो है, उसको रेड कर दूं, ये देखो रेड लिख दो बस, अब रन करो, ये लो रेड हो गया। आपको जो भी कलर चाहिए, आप लाइट ब्लू भी कर सकते हो, दिखा दूं, आप यहाँ पे लिख दो ना light blue, light light red भी कर सकते हो, ये देखो, अच्छा लाइट रेड नहीं ब्लू करता हूँ, चला के क्या होता है, जैसे मैं इसे रन कर रहा हूँ, ये देखो लाइट ब्लू हो गया।
कर सकते हो आप ऐसे, आपको जितने भी कलर्स हैं उनका नाम लिख के आप यूज कर सकते हो। बीजी कलर नाम का फंक्शन होता है। उसके बाद लिखा है एस डॉट सेटअप। आपको स्क्रीन कितनी बड़ी बनानी है, 600 बाय 600 की, मतलब ये जो स्क्रीन है यहाँ से लेके पूरी नीचे तक 600 है और इस तरफ भी 600 है, टोटल 600 की बना। और बड़ी कर दूं थोड़ी, गेम थोड़ा बड़ा और हो जाएगा। 800 कर दूं, 800, और उसकी हाइट भी 800 कर देता हूँ। विड्थ नाम की मेमोरी होती है, उसके अंदर आप रेडीमेड है, विड्थ नाम की मेमोरी आपको पास कर देना 800। बाय डिफॉल्ट एक फिक्स साइज होती है, लेकिन अगर आप यहाँ पे बताओगे तो वो एक अपने हिसाब से साइज लेगा आपके हिसाब से। देखो थोड़ी बड़ी हो जाएगी, देख रहे हो बड़ी हो गई। तो आप स्क्रीन को बड़ा भी कर सकते हो। उसके बाद स्नेक का हेड बनाना है। हेड मतलब जब आप गेम खेलोगे तो आप क्या करोगे, ये मान लेते हैं स्क्रीन आपने बना ली है। स्क्रीन बनाने के बाद एक हेड भी तो होना चाहिए जो आगे की तरफ जाएगा। हेड से ही तो खाओगे ना फूड को, तो हेड बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हेड लिखा है। हेड बनाने के लिए आपको एक टर्टल नाम की क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, तब जाके एक हेड बनेगा। तो टर्टल नाम की क्लास जो है वो टर्टल नाम के फोल्डर के अंदर है, फोल्डर स्मॉल लेटर में है, देखो टी, उसके अंदर एक क्लास है, उसका ऑब्जेक्ट बना दिया और हेड नाम की मेमोरी आपने यहाँ पे रेफरेंस वेरिएबल बना दिया, बन गया हेड। हेड बनने के बाद आपने लिखा head dot speed, speed zero कर दो, वो रुका हुआ रहे, वन कर दोगे तो वो चलने लगेगा, जीरो रखो। हेड डॉट शेप स्क्वायर, ये देखो रन कराता हूँ, आपको यहाँ पे दिखाई देगा ये जो हेड है, कहाँ गया हेड, ये देखो ये स्क्वायर है, दिख रहा है। इसको दूसरा शेप दे दूं, रुको दूसरा शेप देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ स्क्वायर की जगह टर्टल, टर्टल जैसा दिखने लगेगा। रन करूं, ये देखो अब देखो कैसा दिख रहा है, टर्टल जैसा दिख रहा है, ये देख रहे हो, लेकिन ये ऊपर लेने पे भी ऐसा ही रहने वाला है, ये देखो। तो आप इसको ना सर्कल भी कर सकते हो, सर्कल लिख दो वहां पे, जो भी चाहिए आपको। अगर ढूंढना भी रहा ना कुछ भी, तो आप यहाँ डायरेक्टली सर्च करो गूगल पे कि टर्टल नाम के शेप नाम का फंक्शन, पाइथन में टर्टल के अंदर शेप नाम का फंक्शन क्या क्या पास किया जा सकता है उसमें। आप यहाँ कुछ भी लिख सकते हो, मैं स्क्वायर ही रहने देता हूँ। उसके बाद उसका कलर क्या होना चाहिए, ब्लू, वो लिखा fill colour pink, border blue हो जाएगी और वो पिंक हो जाएगा। ये देखो रन करा के दिखाता हूँ, ध्यान से अगर नोटिस करोगे आपको तो ये जो बॉर्डर दिख रही है ना पिंक के पूरे बाजू में, वो ब्लू है, और फिल कलर आपने कौन सा कलर फिल किया है, पिंक। तो ये सब फंक्शंस है रेडीमेड, बस आपको यूज करने हैं और आपको अपना काम करते रहना है, वो मैंने लिखा है यहाँ पे। आ, उसके बाद और नीचे जाता हूँ, ये हो गया फिल कलर। पेन अप का मतलब क्या होता है? अच्छा, पेन अप जो है नहीं करूंगा, पेन अप नहीं करूंगा। अब देखो क्या होगा। पेन, अच्छा आप मुझे एक बात बताओ, मेरे हाथ में पेन है, अगर मैं पेन को अप ना करूं बुक के ऊपर, आपके पास एक नोटबुक है मान लेते हैं, आप अगर आगे की तरफ जा रहे हो तो लाइन बन रही है, देख रहे हो? पेन दबा के रखोगे अगर बुक पे तो लाइन बनेगी ना, लेकिन पेन को मैं उठा लूं, अप कर लूं और फिर आगे जाऊं, क्या लाइन बन रही है? नहीं बन रही। जब दबाऊंगा तब बनेगी। तो ऐसे ही स्नेक जो है जब आगे की तरफ जाएगा तो निशान छोड़ते हुए ना जाए। दिखा दूं आपको, दिखाता हूं, अभी रन करता हूं। कहाँ गया? पिंक पेन अप कर दिया ना, कमेंट दे दिया। अभी देखो पेन अप को मैंने कमेंट दे दिया है। रन करता हूँ, आगे जाऊं, ये देखो लाइन बनाते हुए जा रहा है वो, देख रहे हो आप, निशान छोड़ते हुए जा रहा है पेन। पेन का कलर ब्लू बताया था ना आपने, इसलिए ब्लू दिख रहा है। टर्टल का कलर ब्लू ही था ना, उसकी बॉर्डर पिंक थी, देख रहे हो, ऐसा होता है वो। इसको क्लोज कर रहा हूँ, मुझे आपको यही समझाना है। और दूसरी चीज, स्क्रीन को 400 300 ही रखता हूँ, बताता हूँ क्यों, उसके पीछे की कहानी भी बताऊंगा अभी। नहीं 600, पहले 600 था ना, आगे आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद देखो और क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, आ, पेन अप जो है कहाँ गया यहाँ पे, ये इसको हटा देता हूँ। और लिखा है गो टू जीरो जीरो। अच्छा एक ग्राफ आपको पता होगा, आप लोगों ने स्कूल में पढ़ा होगा ग्राफ। ग्राफ कैसा होता है, रुक जाओ यहाँ पे दिखा देता हूँ। शेप्स, अगर आपकी स्क्रीन मान लेते हैं ऐसी है, ये स्नेक के गेम की, अगर ये स्क्रीन 600 बाय 600 की है तो बीच में क्या होगा, जीरो, और ये यहाँ पे कितनी होगी, 300, बराबर, यहाँ पे कितनी होगी, 300, यहाँ पे कितनी होगी, माइनस तीन सौ, बराबर है ना, और यहाँ पे कितनी होगी, माइनस तीन सौ। टोटल 600 हुआ। और first quadrant, second quadrant, third, fourth ऐसे रहता है ना, आपको याद होगा। ये वो चीज है ग्राफ। आप बोल रहे हो जीरो जीरो पे रहे वो, सबसे पहले आपका स्नेक कहाँ गया, ऊपर, ये ऊपर है उसका हेड, यहां से बीच में रहे एकदम, और यहां से शुरू। आप चाहो तो एक कोने से शुरू कर सकते थे उसको, लेकिन जाने दो, चलो यहाँ पे ही रहने दो। उसको जीरो जीरो से शुरू करो। एक डायरेक्शन नाम की मेमोरी होती है, एक वेरिएबल होता है, उसमें आपने स्टॉप रखा है। क्यों? स्टार्टिंग में डायरेक्शन कोई नहीं है, रुका हुआ है वो। फिर आप अगर बोलोगे अप डाउन तो अप की तरफ चला जाएगा, डाउन की तरफ चला जाएगा। इसके लिए वो आप डायरेक्शन नाम की मेमोरी में ना स्टॉप ही रखो स्टार्टिंग में। ये प्री डिफाइंड मेमोरी है। हेड नाम आपने हेड जो बनाया टर्टल नाम की क्लास की मदद से बनाया है, तो उसी के पास डायरेक्शन नाम का एक प्री डिफाइंड वेरिएबल होता है। उसके बाद आते हैं और नीचे यहाँ लिखा हुआ है आ, एक और आपको बनाना है टर्टल, किस लिए? फूड। कहीं फूड भी तो बनाना है ना ऐसा, वो जो जगह पे रुका हुआ रहेगा, आप इसको आगे आगे लेके जाओगे इसके पास, लेकिन फूड तो रुका रहेगा ना, तो आपको फिर से एक टर्टल बनाना है। तो मैंने यहाँ पे एक टर्टल बनाया, स्पीड उसकी जीरो की, शेप जो है सर्कल कर दिया फूड का, और उसके बाद उसको येलो कर दिया यहाँ पे आ, कलर को फूड के, फिल कलर ग्रीन कर दिया, पेन को ऊपर कर लिया और हाइड कर दिया फूड को, और हाइड टर्टल फूड हाइड किया। ये जरूरत तो नहीं थी कोई, अगर आपको फूड को छुपा देना है, कोई देख ही ना पाए तो हाइड कर सकते हो, कोई जरूरत नहीं थी। मैंने लिखा, फिर मैंने बोला कि उसको 200 नंबर पे भेजो पहली बार। क्यों 200 नंबर पे? जीरो दो सौ, जीरो और 200। अब जीरो मैं आपको बता दूं, पहले एक्स एक्सिस होता है फिर वाई एक्सिस होता है। ये आपका एक्स एक्सिस है पूरा और ये वाला वाई एक्सिस है, ये एक्स है ना, वाई 200। मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, रन करता हूँ, ये देखो। अरे मैंने ना फूड देखो किधर दिख रहा है, 200 नंबर पे। टोटल 300 है ना यहाँ तक, तो 200 पे फूड दिख रहा है। कहाँ पे? वाई एक्सिस पे 200 नंबर पे। आप बोल दो बीच में क्या है, 150 है ना यहाँ पे, 150 और 200 मतलब फूड इधर दिखेगा। लिख दूं क्या 150 और 200 लिख देता हूँ, 150 नंबर पे फूड दिखे, 150 200 पे, और शो कर दो उसको। अभी रन करते हैं, देखो फूड किधर दिखेगा आपका, ये देख रहे हो, जा सकते हो ना उधर भी आप, तो हो गया, कर सकते हो ऐसा। पहली बार वो वहां पे दिखाएगा, उसके बाद वो अपने हिसाब से कहीं भी दिखाएगा। स्कोर बोर्ड, आपको स्क्रीन पे स्कोर बोर्ड बोर्ड भी दिखाना, फिर एक टर्टल बनाना पड़ेगा। उसके बाद आपने यहाँ लिखा हुआ है शेप नाम का फंक्शन, उसमें स्क्वायर पास किया हुआ है, फिल कलर, और आपने जो कलर उसका ब्लैक कर दिया है, आपको जो दिखाना है क्या बोलते हैं उसको, आउट, ये स्कोर बोर्ड दिखाता हूँ रन करके, कहाँ पे स्कोर बोर्ड, ये देखो, ये दिख रहा है क्या ब्लैक कलर का, ये दिखाना है ना आपको, तो इसके लिए। और आपने बोल दिया पेन अप, हाइड कर दो, उसके बाद गो टू माइनस दो सौ पचास, दो सौ पचास, अच्छा माइनस दो सौ पचास, ये एक्स है ना, माइनस दो सौ पचास मतलब इधर होगा, लेकिन आप क्या बोल रहे हो प्लस दो सौ पचास भी है, मतलब इधर।
मतलब आपका स्कोर इधर दिखेगा, सही है। क्या दिखना चाहिए? स्कोर जीरो, ये राइट नाम का फंक्शन होता है, उसमें आपको ये पास कर देना है। ये बढ़ेगा कैसे आगे बताऊंगा ना, बढ़ेगा कैसे। उसके बाद कुछ फंक्शंस आपको बनाने हैं। अब ये फंक्शंस क्या है, इसमें सबसे पहले आपको एक फंक्शन दिखाई दे रहा है मूव अप नाम का। क्यों? आपको अगर स्नेक को ऊपर की तरफ ले जाना है तो मूव अप। अच्छा मुझे एक बात बताओ, स्नेक अगर ऊपर की तरफ अगर जाएगा तो आप डाउन एरो दबाओगे तो तुरंत नीचे आएगा क्या? मुझे इतना बताओ। नहीं ना, या तो वो लेफ्ट जा सकता है या तो राइट जा सकता है, इसके अलावा और कहीं नहीं जा सकता। क्यों? अगर आपको ऊपर की तरफ जाना है तो आपका जो है वो डाउन में नहीं होना चाहिए। अगर डाउन में है, नीचे की तरफ अगर वो जा रहा है डाउन में, तो ऊपर कैसे जाओगे? नहीं जा पाओगे ना। अगर डाउन नहीं है तो क्या करना है, तो ही उसको ऊपर भेजना है। देखो इफ यदि हेड डॉट डायरेक्शन अगर डाउन नहीं है, मतलब लेफ्ट है या तो राइट है, तभी ऊपर जा सकता है। बस अप एरो दबा दो, ऊपर चला जाएगा। तो head dot head dot direction नाम की मेमोरी में अप को रख देना है। हाँ दूसरी चीज, आपको अगर डाउन की तरफ ले जाना है तो अप की तरफ नहीं होना चाहिए। अगर कोई स्नेक ऊपर की तरफ जा रहा है तो उल्टा थोड़ी जाएगा वो। हाँ अगर वो लेफ्ट जा रहा है तो नीचे जा सकता है, राइट जा रहा है तो नीचे जा सकता है। तो अगर अप की तरफ रहे, अप की तरफ ना रहे तो ही डाउन जाए, लेफ्ट राइट की तरफ ना जाए रहे तो ही लेफ्ट जा सकता है। अगर राइट की तरफ जा रहा है ऐसा सीधा सीधा तो लेफ्ट थोड़ी जा सकता है रिटर्न, या तो ऊपर जाएगा या तो नीचे जाएगा ना। तो यहाँ लिखा हुआ है क्या, यदि हेड डॉट डायरेक्शन जो है अगर वो राइट नहीं है तो लेफ्ट में जाएगा। अगर राइट यहाँ पे लिखा है, अगर राइट में जाना है आपको तो अगर लेफ्ट नहीं है तो ही राइट में जा सकता है। उसके नीचे का कोड देखो, अगर आपको रोकना है तो डायरेक्शन को स्टॉप कर दो, रुक जाएगा। एक मूव नाम का फंक्शन बना रहा हूं, क्यों? Head dot direction is equal to equal to up. अगर डायरेक्शन ऊपर की तरफ है, मान लेते हैं आपके स्नेक का जो मुंह है, रुको आपको बताता हूं, आपके यहाँ पे मूव नाम का फंक्शन है, फंक्शन डिफाइन किया है खाली, इसको कॉल करूंगा बाद में। यहाँ लिखा है इफ यदि head dot direction is equal to equal to up, अगर वो ऊपर जाने के लिए रेडी है, ऊपर जाने के लिए, तो यहाँ पे क्या करना है, हेड डॉट वाई कोऑर्डिनेट निकालना है। वाई कोऑर्डिनेट क्यों? ऊपर जाना है तो वाई मालूम होना चाहिए ना, स्ट्रेट, स्ट्रेट कौन है वाई, लेफ्ट राइट जाना है तो कौन मालूम होना चाहिए एक्स, और ऊपर जाना है या नीचे जाना है तो कौन मालूम होना चाहिए वाई। तो वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू को, वाई कोऑर्डिनेट नाम का एक फंक्शन होता है, उसको रखना है आपको किसके अंदर, वाई नाम की मेमोरी के अंदर रख दिया आपने। मान लेते हैं आपको, आप यहाँ पे हो, मान लेते हैं यहाँ पे आपके वाई की वैल्यू है यहाँ तक कितना, सौ है, मान लेते हैं सौ, वाई की वैल्यू सौ है। सौ किस में चला जाएगा, सौ चला जाएगा वाई में। आप क्या लिख रहे हो, सौ प्लस बीस, एक सौ बीस हो जाएगा फिर तो। एक सौ बीस मतलब इससे थोड़ा ऊपर, फिर तो आप इधर आ जाओगे।
और सेट कर देना, सेट वाई नाम का एक फंक्शन होता है, सेट कर देना हेड की वैल्यू, आप यहाँ पे आ जाओगे। मतलब अगर आपको ऊपर जाना है तो 20-20 करके आपको बढ़ाना पड़ेगा, फिर और ऊपर जाओगे, 20 और बढ़ाओगे इधर आओगे, 20 और बढ़ाओगे और ऊपर जाओगे, 20 और बढ़ाओगे और ऊपर, ऐसे करते हुए जाओगे। तो ऊपर जाने के लिए आपको 20-20 बढ़ाना है वाई को, नीचे जाना है तो वाई को घटाना है, नीचे की तरफ माइनस होता है ना, जीरो के बाद minus one, minus two, minus three कम होता है, तो आपको इस चीज का भी ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद अब देखो आगे और नीचे जा रहा हूँ, यहाँ पे यहाँ लिखा लेफ्ट, अगर आप लेफ्ट में हो, लेफ्ट मतलब ये इस साइड, कहाँ पे, इस साइड, तो माइनस करना है, देख लो। लेकिन एक्स को कोऑर्डिनेट फाइंड करना है, ये एक्स है ना आपका सीधा वाला एक्स है, तो एक्स और एक एक एक्स में बीस बीस घटाना है। और अगर आपको राइट जाना है तो, अगर राइट है तो राइट साइड में है तो प्लस करना है, तो आप राइट की तरफ आगे आगे जाओ, बीस बीस बढ़ाना है, लेकिन मतलब जीरो से बीस, फिर चालीस, फिर साठ, फिर अस्सी करते करते तीन सौ जाएगा, तीन सौ के बाद तीन सौ बीस आएगा, तीन सौ बीस तो है ही नहीं ना आगे, तीन सौ पे पहुंच जाए तो उसको माइनस तीन सौ पे कर दो, उसकी वैल्यू एक्स की वैल्यू माइनस तीन सौ कर दो, ताकि आप पीछे आ जाओगे, ऐसा ही है, ठीक है। उसके बाद आगे क्या करता है, इवेंट हैंडलिंग, मेन तो सबसे इंपॉर्टेंट कोड यही होता है, सबसे टफ कोड यही होता है। किस बटन पे दबाने पे क्या होना चाहिए। एक लिसन नाम का फंक्शन होता है स्क्रीन के पास, ये जो आपका आपने स्क्रीन बनाई थी, देखो ऊपर एस नाम रखा था उसके रेफरेंस वेरिएबल का, उसके पास एक लिसन नाम का फंक्शन होता है, उसको आपको यूज करना पड़ेगा। उसके बाद लिखा है ऑन की नाम का एक फंक्शन होता है, आपने मूव अप नाम का एक फंक्शन बनाया ना अभी ऊपर, वो लिखना है, ब्रैकेट्स नहीं लगाने हैं। ये फंक्शन का, इसमें दो आर्ग्यूमेंट्स पास करने पड़ते हैं आपके फंक्शन का नाम जो आपने अभी बनाया है, मूव अप नाम का फंक्शन। जब अप बटन दबाओगे, ये अप आपको ये कीबोर्ड का बटन है, यू कैपिटल है, देख लो कीबोर्ड का जो अप बटन होता है ना उसका यू कैपिटल होता है, डाउन बटन जो होता है ना उसको ऐसे लिखना पड़ता है डी कैपिटल। मूव डाउन नाम का आपका फंक्शन यूज करो। मूव राइट के लिए राइट नाम का बटन कीबोर्ड पे तो आर कैपिटल एल के, स्पेस का बटन जो होता है ना उसका एस स्मॉल ही होता है। मूव स्टॉप, अगर आपको रोकना है स्पेस दबा दो, आपका स्नेक रुक जाएगा। उसके बाद मेन लूप, ये आपके लिए सबसे जरूरी है। अब यहाँ पे क्या लिखना है, कोलिजन चेक करो बॉर्डर से, अगर वो बॉर्डर पे पहुंच रहा है स्नेक। हाँ बोलो, कुछ पूछना? हाँ पूछो, कि माइक ऑन है आदित्य, पूछो।
नहीं ना। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि स्क्रीन को अपडेट करते रहो। अच्छा, ये मैंने क्या लगा दिया, वाइल ट्रू का मतलब होता है जितनी भी लाइन इसके अंदर लिखी जाएगी वो इनफाइनाइट टाइम तक चलेंगी। लूप को इनफाइनाइट मतलब कंटिन्यूअसली सारा लाइन चल के फिर ऊपर आएगा कंपाइलर, फिर सारी लाइन चलाएगा फिर ऊपर आएगा, सारी लाइन चलाएगा ऊपर आएगा, क्योंकि स्नेक आपका कभी रुकने नहीं वाला, लगातार चलने वाला है, कभी नहीं रुकेगा। तो ये चलने वाला, कंटिन्यूअस चलने वाला कोड है। ऐसा थोड़ी स्नेक आगे गया, उसने एक फूड खाया, प्रोग्राम खत्म हो गया, नहीं ना, गेम खत्म नहीं हुआ, चलता रहेगा। इसलिए आपको वाइल ट्रू के अंदर सारी लाइन लिखनी है। देखो इंडेंटेशन कैसे दिए हुए हैं एकदम। यदि एक्स कोऑर्डिनेट नाम का एक फंक्शन है, वो बताता है कि आप इस समय कहाँ पे हो। मान लेते हैं आप हो 300 पे, मतलब ग्रेटर देन 290, 290 में 20 जोड़ोगे तो कितना होता है 310। 310 मतलब आप आ, ये डायरेक्ट दीवार के बॉर्डर के उस पार चले गए। अगर आपका एक्स कोऑर्डिनेट 290 से ज्यादा रहेगा तो आपको माइनस दो सौ नब्बे सेट कर देना है, मतलब आप इधर आ जाओगे, फिर सांप आगे की तरफ जाएगा। फिर अगर आप 290 पे आ गए, यहाँ पे तीन उससे ज्यादा हो गए, तो सांप इधर से, स्नेक इधर से दिखाई देगा, ऐसा है उसका मतलब। तो सेट कर देना है एक्स की वैल्यू कितना, माइनस दो सौ नब्बे। सेट एक्स नाम का फंक्शन है, एक्स कोऑर्डिनेट नाम का फंक्शन है जो बताता है कि आप कहाँ पे हो, और सेट एक्स आपको सेट करना है, अगर हेड की वैल्यू आप सेट कर सकते हो। एक्स कोऑर्डिनेट अगर लेस देन माइनस ट्वेंटी है, अगर आप उल्टा जा रहे हो माइनस टू नाइनटी से कम, मतलब माइनस तीन सौ, दो सौ नब्बे से छोटा माइनस तीन सौ होता है, माइनस दो सौ नब्बे से छोटा, तो अगर आप इधर आ गए तो आप यहाँ से निकलोगे वापस से। ये वो चीज लिखी हुई है यहाँ पे, तो 290 कर देना है। वैसे वाई कोऑर्डिनेट है सेम, अगर ऊपर जा रहे हो तो अगर 290 से बढ़ गया तो माइनस दो सौ नब्बे सेट कर दो वाई की वैल्यू, और माइनस दो सौ नब्बे से छोटा है तो यहाँ पे कर दो 290, मतलब माइनस दो सौ नब्बे से बड़ा है तो, तो इसको प्लस दो सौ नब्बे कर दो। उसके बाद अब नीचे, अब यहाँ लिखा चेक कोलिजन विथ फूड, अगर आप फूड के करीब पहुंच गए, कहीं आपका फूड है वहां पहुंच गए तो फूड को गायब करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है हेड डॉट डिस्टेंस, अगर फूड का डिस्टेंस जो है आपने फूड पास किया, डिस्टेंस नाम का एक फंक्शन होता है, आपने डिस्टेंस नाम के फंक्शन के अंदर क्या पास कर दिया, फूड। अगर फूड का डिस्टेंस जो है लेस देन ट्वेंटी, आपके हेड का डिस्टेंस जो है फूड से लेस देन ट्वेंटी है, मतलब आप पहुंच गए फूड के पास, अगर पहुंच गए तो आपको एक्स की वैल्यू वाई की वैल्यू में क्या रखना है पता है, एक होता है रैंडम इंट, रैंड इंट नाम का एक फंक्शन होता है, 290 से लेके माइनस दो सौ नब्बे से लेके प्लस दो सौ नब्बे, इसके बीच की कोई वैल्यू जनरेट करो और वो एक्स को दे दो, कुछ भी फाइव मान लो मैंने जनरेट कर लिया फाइव, उस, उसको मैंने दे दिया एक्स को, एक्स को फाइव दे दिया, और फिर लिखा हुआ है माई वाई भी जनरेट करो, मान लेते हैं माइनस दो सौ नब्बे और दो सौ नब्बे के बीच में कौन सा ले लूँ, minus one twenty five, Y की value minus one twenty five ले लेता हूँ।
फूड को भेज दो उधर, X Y, go to X Y. X कितना है, फाइव है, go to five comma minus one twenty five. Five मतलब जीरो से एक्स इधर है, पांच इधर है मान लेते हैं, minus one twenty five, minus मतलब आप नीचे की तरफ, माइनस वन ट्वेंटी फाइव इधर कहीं होगा, तो आपका फूड इधर आ जाएगा। उसकी जगह आपने बदल दी, जहां आपका हेड वहां पहुंचा तो आपने फूड की जगह बदल दी। बस आपने क्या किया, फिर आपको एक नया फूड जोड़ दिया आपके स्नेक के पीछे, बॉडी में एक बॉडी जोड़ दी। वो जोड़ेंगे कैसे, वो आगे लिखा हुआ है। तो ये इस तरीके से फूड को बदल हटा देना है वहां से, वो खा नहीं लेता, बस हट जाता है वहां से और उसके बॉडी में एक नया जुड़ जाता है, तो ऐसा लगता है उसने खा लिया है। ये increase the length of snake, आपको स्नेक का लेंथ बढ़ाना पड़ेगा। अगर आपको फूड बदल देना एक जगह से दूसरी जगह, पता लगे आपने स्नेक की लेंथ ही नहीं बढ़ाई, तो आप फूड के पास पहुंचोगे उसकी जगह बदलेगी, लेकिन फूड उत, स्नेक उतना ही बड़ा रहेगा, कभी बड़ा ही नहीं होने वाला। तो आपको स्नेक को भी बड़ा करना। तो आपने फिर से नया टर्टल नाम का एक मॉड्यूल बनाया, क्यों? आपको एक नया जोड़ना है ना बॉडी में एक नया फूड, तो सर्कल, रेड, ब्लैक ये सब आपने जोड़ दिया, अपेंड कर दिया। बॉडीज नाम का एक लिस्ट आपने एकदम ऊपर बनाया था स्टार्टिंग में, ऐसा आपने एम्प्टी लिस्ट बनाया था, आपने लिखा था बॉडीज और उसके बाद इक्वल टू, ये देखो ऐसा आपने बनाया था, ऊपर बनाया था, एम्प्टी था। अपेंड कर देने से उसमें एक बॉडी जुड़ गई। फिर आप और बॉडी ऐसे बार बार जोड़ोगे ना, पहली बार एक जोड़ोगे, फिर जब एक कोड दूसरी बार चलेगा फिर जुड़ेगा, तो एक कोड कंटिन्यूस। स्कोर को दस से बढ़ा दो, ये देखो सब एक लाइन में लिखना है, देख लो यहाँ पे सब इफ के अंदर आपको लिखना है, यदि पहुंच गया तो क्या क्या करना है, जितनी भी चीजें हैं इफ के अंदर है, वाइल के अंदर नहीं है, इफ के अंदर, वाइल के अंदर इफ है, इफ के अंदर सारा कोड लिखा हुआ है, देख लो। Delay score is equal to score plus ten, delay is equal to delay minus zero point zero one, आपने डीले को भी ये कर देना, ठीक है। मैं आज यहीं तक पढ़ाऊंगा, उसके बाद वाला ये जो आगे का कोड है, updates the highest score, score से जो आगे का कोड है वो अपने अगले लेक्चर में हम देखेंगे। तो मैं आज यहीं तक ये रिकॉर्डिंग रोक देता हूँ, और ये रिकॉर्डिंग लगे तो मैं अपलोड कर दूंगा दोनों जगह पे, टेलीग्राम पे भी और यहाँ पे भी, और आपको अच्छे से समझ।